बिहार में जारी सियासी उतल पुतल के बीच एक ऐसी ख़वर सामने आई जिससे नितिश कुमार की मुश्कले पढ़ सकती हैं सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार लालू प्रसाद यादो की पार्टी ने जीतनराम माझी को राज्य का मुख्य मंत्री बनाने की पेशकर्ष की हैं जीतनराम माझी हम पार्टी के निता हैं और उनकी पार्टी के पास विधान सभा में 4 विधायक हैं जबकि RJD के पास सबसे अधिक 89 विधायक हैं जीतनराम माजीब बिहार के CM भी रह चुके हैं नितीश कुमार ने उन्हें CM बनाया था और बाद में हटा दिया था इस पर हम पार्टी के प्रवक्ता दानिश रिजवान ने कहा कि अगर वो प्रधान मंतरी पत का भी उमिद्वा पास मायने रखता है हम NDA के साथ एक जूठ हैं और हमारे विधायक भी एक साथ हैं आपको बता दें कि अगर जीतनराम माजी की पार्टी हम प्रस्ताव को स्विकार करती तो नितीश कुमार के लिए बड़ा जटका हो सकता था बिहार में जारी सियासी घमासान के बीच ग्र दुष्मन नहीं होता उनके बयान से साप समझा जा सकता है कि जीतनराम माजी NDA गडबंधन को छोड़ कर कहीं नहीं जाने वाले हैं भाजपा के सहयोगी और पूरो मुख्यमंत्री जीतनराम माजी के बेटे शंतूज कुमार सुमन ने दावा किया कि बिहार सरकार एक दो द करना है ऐसी अटकलें लगाई जा रही है कि बिहार की मुख्यमंत्री नितिश कुमार अपने पूरों सहयोग्यों के साथ संबंधों को पूर जीवित कर सकते हैं जोंकि इंडिया गडबंधन के साथ उनके समीक्रण खराब हो गये हैं आपको बता दें कि बिहार विधानसभ मौझूदा महागडबंधन के सहयोगी जेडियू है जिसके 45 विधायक सत्ता रून गडबंधन के एक और गटक कॉंग्रेस के विधानसभा में 19 सदस्य हैं माले के सदस्यों के संख्या 12 है एंडिया के घटक हमके 4 विधायक हैं वामपंथी पार्टियों में CPI के 2 और CPM के भी दो विधायक हैं असदुदिन वैसी की पार्टी AI MIM के एक विधायक जबकि 2029 में एक निर्दली प्रत्यार्शी को भी जीत मिली है इस तरह सी आकणों का समीकरण है अब देखना है कि नितिश कुमार इस समीकरण को किस तरीके से साथ के हैं वीडियो डेस्क अमरुजाल लाइक करें